केंद्रीय कैबिनेट ने तैंतीस प्रतिशत महिला आरक्षण वाले बिल को मंजूरी दे दी है। सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, मंगलवार को यह बिल संसद में पेश किया जा सकता है। इस बिल के कानून बनने के बाद संसद में तैंतीस प्रतिशत सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित हो जाएंगी। इसे पहले ये माना जा रहा था कि संसद के विशेष सत्र के पहले ही दिन जो बैठक बुलाई गई थी उसमें कोई बड़ा फैसला लिया जा सकता है। और वहीं नई संसद में शिफ्टिंग के पहले मोदी कैबिनेट ने महिला आरक्षण बिल को मंजूरी दे दी है। संसद के एनेक्सी बिल्डिंग में हुई इस बैठक में मोदी सरकार ने बिल पर मुहर लगा दिया।
और इस मंजूरी के बाद महिला आरक्षण बिल को लोकसभा में पेश किया जाएगा। महिला आरक्षण बिल में लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में महिलाओं के लिए तैंतीस प्रतिशत या एक तिहाई सीटें आरक्षित करने का प्रस्ताव है। विधेयक में तैंतीस प्रतिशत कोटा एस सी एस टी और एंग्लो इंडियन के लिए। बिल में प्रस्तावित है कि हर एक आम चुनाव के बाद आरक्षित सीटों को रोटेट किया जाना चाहिए और आरक्षित सीटें राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के अलग अलग निर्वाचन क्षेत्रों में रोटेशन होंगी। इस संशोधन अधिनियम के लागू होने के पंद्रह साल बाद महिलाओं के लिए सीटों का आरक्षण खत्म हो जाएगा।
और विशेष सत्र के बीच इस बिल को मोदी सरकार ने लाने के संकेत दे दिए हैं। सूत्रों के हवाले से खबर यही है कि इसे आज लोकसभा के पटल पर रखा जा सकता है।
और करीब सत्ताईस सालों से लंबित महिला आरक्षण बिल को पास कराने की कोशिश की जाएगी। जानकारी के मुताबिक लोकसभा में महिला सांसदों की तादाद पंद्रह फीसद से कम है, जबकि राज्य विधानसभा में उनका प्रतिनिधित्व दस प्रतिशत से भी कम है। ऐसे में इस मुद्दे को पिछली बार साल दो हज़ार दस में संज्ञान में लाया गया था, जब राज्यसभा ने हंगामे के बीच बिल पास कर दिया था और मार्शलों ने कुछ सांसदों को बाहर कर दिया था जिन्होंने महिलाओं को तैंतीस प्रतिशत आरक्षण का विरोध किया था। हालांकि बाद में यह बिल रद्द हो गया था।
और मोदी सरकार नई संसद भवन में जारी विशेष सत्र के दौरान महिला आरक्षण बिल पर मोहर लगवाने की पूरी तैयारी कर रही है। महिला आरक्षण बिल को लेकर ये कोई पहली बार कोशिश नहीं की गई है। इसके पहले भी कई सरकारों ने महिला आरक्षण बिल लाने की कोशिश की थी।
और अब करीब तेरह साल बाद मोदी सरकार के इस बिल को लेकर फिर से सियासत गर्मा गई है। दरअसल साल दो हज़ार दस में महिला आरक्षण बिल को राज्यसभा से केंद्र सरकार ने पास करा दिया था, लेकिन हंगामे के चलते विधेयक रद्द हो गया था और लोकसभा से मंजूरी नहीं मिल पाई थी। बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही पार्टियों ने हमेशा से इस बिल का समर्थन किया है, लेकिन अन्य दलों के विरोध और महिला कोटा को लेकर कुछ मांगों के चलते बिल पर सहमति नहीं बन पाई थी।
महिला आरक्षण बिल को इसके पहले साल उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ अट्ठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार दो और दो हज़ार तीन में संसद से पास कराने की कोशिश की गई थी, लेकिन हर बार किसी न किसी विरोध के चलते ये टलता गया।
महिला आरक्षण विधेयक पहली बार उन्नीस सौ छियानवे में देवेगौड़ा सरकार ने पेश किया था। लोकसभा में पास नहीं होने पर इसे गीता मुखर्जी की अध्यक्षता वाली एक संयुक्त संसदीय समिति के पास भेज दिया गया, जिसने दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे में अपनी रिपोर्ट पेश की। हालांकि लोकसभा के सत्र समाप्त होने की वजह से विधेयक को फिर से पेश करना पड़ा था। पी एम वाजपेयी की एन डी ए सरकार ने उन्नीस सौ अट्ठानवे में बारहवीं लोकसभा में बिल को फिर से पेश किया, लेकिन एक बार फिर ये समर्थन पाने में असफल रहा। उन्नीस सौ निन्यानवे में एन डी ए सरकार ने तेरहवीं लोकसभा में एक बार फिर पेश किया। इसके बाद विधेयक को दो हज़ार तीन में संसद में दो बार पेश किया गया था। कई सरकारों में फेल होने के बाद अब सबकी नजर मोदी सरकार पर है।